NVN के चक्रव्यूह में आपका फिर एक बार स्वागत है। आज हम गुजरात चुनाव में दंगों की राजनीति पर चर्चा करेंगे। दोस्तों, गुजरात प्रचार में जब बीजेपी के सारे हरबे फेल हो गए तो उसे 20 साल बाद दंगों की याद आ गई। वही दंगे जिसके बाद उस समय के प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने मुख्यमंत्री नरेंद्र modi को राजधर्म का पाल, पालन करने की सलाह दी थी। ऐसा उसी वक्त किया जाता है जब किसी को लगता है कि राजधर्म का पालन नहीं किया जा रहा है। ये वही फसाद है जिसके कारण दुनिया भर में देश की बदनामी हुई थी और उस समय गुजरात के मुख्यमंत्री नरेंद्र modi को अमेरिका में प्रवेश करने से रोक दिया गया था। फिलहाल प्रधानमंत्री पद के कारण वो आ जा रहे हैं, लेकिन अगर कल को सत्ता से वंचित हो जाएं तो फिर से अमेरिका में जाना मुश्किल हो जाएगा। अभी हाल में सऊदी अरब के प्रधानमंत्री मोहम्मद बिन सलमान की अमेरिका यात्रा पर आपत्ति जताई गई, क्योंकि उन पर अदनान खशोगी की हत्या का आरोप है। तो अमेरिकी प्रशासन ने modi का उदाहरण देकर बताया कि प्रधानमंत्री modi को भी इसी आधार पर अनुमति दी गई थी। हालांकि भारत सरकार ने इस पर भी आपत्ति जताई है, लेकिन सच्चाई तो सच्चाई है। गृह मंत्री अमित शाह ने दंगों को स्थायी शांति का साधन बताकर अपने लिए भी विश्व का दरवाजा बंद कर लिया है। गुजरात की चुनावी क्रिकेट में अब पावर प्ले चल रहा है। इसमें पहले तो प्रधानमंत्री ने बड़ी विनम्रता से पूछा कि उनकी औकात ही क्या है, और फिर गृह मंत्री ने बता दिया कि उनकी औकात आखिर है क्या। शाह ने कहा, 2002 में ऐसा सबक सिखाया कि गुजरात में स्थायी शांति स्थापित हो गई। प्रश्न यह है कि किसको सबक सिखाया और दंगाई कौन है। ऐसा लगता है कि वो मुसलमानों की बात कर रहे हैं, लेकिन गृह मंत्री ने ये बात नरोदा पाटिया में भी कही और जगहों पर भी कही और नरोदा पाटिया में भी कही, जहां वो पूजा कुलकर्णी के लिए वोट मांग रहे थे। पूजा के पिता मनोज कुलकर्णी को दंगों में भाग लेने के कारण उम्र कैद की सजा हुई है। बीजेपी ने उस दंगाई की बेटी को टिकट देकर यह सिद्ध कर दिया कि वो दंगाइयों की समर्थक है। इसलिए ये बात समझ में आती है कि बीजेपी ने न तो सबक सिखाया और न सबक सीखा, वरना एक दंगाई को टिकट देकर अमित शाह दंगे की प्रशंसा नहीं करते। जहां तक हिंसा की समाप्ति का सवाल है तो जवाब यह है कि बीजेपी वाले सत्ता में आने के लिए दंगा करते हैं। अब सरकार बन गई तो दंगा फसाद की जरूरत ही नहीं रही, इसलिए वो बंद हो गया। अमित शाह ने चुनावी हार से घबराकर एक ऐसा वक्तव्य दे दिया कि खुद इसने उनको, उनके झूठ को खोल दिया। Teesta Setalvad की गिरफ्तारी के वक्त बहुत ही मासूम चेहरा बनाकर शाह जी ने एएनआई के कैमरे के सामने कहा था कि उनकी सरकार ने दंगा रोका था, मगर उन्हें बदनाम करने का षड्यंत्र किया गया। अब वो खुद इस क्या विरोध में ये मान रहे हैं कि 2002 के दंगों में जो है वो उसका क्रेडिट ले रहे हैं, उसकी महिमा मंडन कर रहे हैं और उसे स्थायी शांति की रणनीति बता रहे हैं। अमित शाह ये भूल गए हैं कि वो फिलहाल भारतीय दंगा पार्टी के अध्यक्ष नहीं, बल्कि देश में गृह मंत्री के पद पर हैं। देश में शांति व्यवस्था स्थापित करना उनका परम कर्तव्य है। तो क्या अब देश भर में स्थायी शांति स्थापित करने के लिए वो हर जगह दंगे कराएँगे और इसकी खातिर पूरे राष्ट्र को आग में झोंक दिया जाएगा? ऐसी घोषणा तो आज तक किसी देश के गृह मंत्री ने नहीं की होगी। इस भाषण में दूसरा झूठ गुजरात में स्थायी शांति का दावा है। दूर जाने की जरूरत नहीं। इसी वर्ष रामनवमी के अवसर पर गुजरात में कई जगहों पर दंगे हुए और बीजेपी सरकार ने इसका राजनीतिक फायदा उठाने की खातिर बुलडोजर भी चलाया। सवाल यह है कि अगर कोई दंगा हुआ ही नहीं, स्थायी शांति स्थापित हो गई, तो उस कार्रवाई की जरूरत क्या थी? क्या वो सिर्फ खबर बनाने और निष्पाप लोगों को सताने की खातिर की गई थी? इसलिए कि अमित शाह का भड़काऊ भाषण और गुजरात सरकार की वो जालिमाना कार्रवाई दोनों दुरुस्त नहीं हो सकती। इस हकीकत को भुलाकर अगर ये मान लिया जाए कि 2002 के बाद गुजरात में दंगे नहीं हुए, तो ये भी एक हकीकत है कि उन्नीस सौ तिरानवे के बाद मुंबई में भी कोई दंगा फसाद नहीं हुआ। ऐसे में अगर दाऊद इब्राहिम दावा करे कि धमाकों के कारण स्थायी शांति स्थापित हो गई, तो क्या वो दुरुस्त होगा? ऐसे में अमित शाह और दाऊद इब्राहिम में क्या फर्क रह जाएगा? सबक सीखने और सिखाने की बात करें तो गृह मंत्री बहुत दूर 20 साल पहले पहुँच गए। अभी 3 साल पहले अमित शाह ने दिल्ली चुनाव प्रचार में कहा था कि इतनी जोर से ईवीएम का बटन दबाओ कि इसका करंट शाहीन बाग में लगे, परंतु चुनावी नतीजे आए तो ईवीएम के झटके से वो खुद बेहोश हो गए। इसके बाद दिल्ली में 2 मर्तबा फसाद हुआ। वहां की पुलिस गृह मंत्री के अधीन है, फिर वहां स्थायी शांति क्यों स्थापित नहीं हुई? इसलिए कि वो दिल्ली में केजरीवाल को हटाकर सत्ता प्राप्त करना चाहते हैं।
इसीलिए कपिल मिश्रा को जो है वो दंग के द्वारा दंगा कराया जा रहा है। परंतु दिल्ली विधानसभा तो दूर, अब नगर पालिका में भी बीजेपी की कुर्सी खतरे में है। ये चुनाव जीतने के लिए दिल्ली के उप मुख्यमंत्री Manish Sisodia पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाया गया। सीबीआई ने एफआईआर में उनका नाम लिखा, मगर चार्जशीट से नाम गायब कर दिया। और अब उसके बाद ईडी ने नई चार्जशीट दाखिल की तो उसमें से भी Manish Sisodia गायब हो गए। इसका मतलब यह है कि बीजेपी ने घबरा कर खुद Manish Sisodia को क्लीन चिट दे दी। जब दिल्ली का ताजा दंगा भाजपा का भला नहीं कर सकता तो गुजरात में 20 साल पुराने दंगे का उल्लेख उसके किस काम आएगा? ऐसा लगता है कि इस बार हार के खतरे ने शाह जी को जो है वो बहुत ज़्यादा डरा दिया है और वो घबरा गए हैं, इसलिए ऊल फूल बकने लगे हैं। वरना इस प्रकार दंगों का समर्थन किसी गृह मंत्री को शोभा नहीं देता। हाँ तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की समीक्षा। आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। अगर पसंद आई हो तो लाइक या शेयर करें। हम बहुत जल्द आपकी सेवा में फिर हाजिर होंगे और किसी नए विषय पर आपसे डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए।